द्यान देगे संस्कित के पार तरड तक आपको गया संस्कित के पार फोर्म में पुनहूशी सुत्रों को जो है दिया जा रहा है तो यह ई थम भूत लक्षने यह उपलक्षने तिर्थिया भी कहा जाता है इत्थम भूत लक्षने या उपलक्षने तिर्थिया यानि जिस लक्षन विशेश से किसी व्यक्ति की पहचान हो जाए किसी चीज को देखने के बाद आप कह दें उसको कि लगता है कुई ऐसन है तो यह रहेगा यानि इस बाद का होता है तो उस लक्षन वोधक जियान देजिए जिस लक्षन से किसी व्यक्ति का जियान होता है उस लक्षन वोधक सब्द में तिर्थिया व्यक्ति होती है जैसे हमोसी को देखते हैं खूप बड़ा बड़ा दारी जटा लगई है और देखते हैं पर अगर किसी के हाथ हो हम लोग किताब उताब देखते हैं चोटा अपन लीजिये भच्च्या धंका मन लीजिये चोटा भुष die लिख धी आरत है कहने कायरत है कि जिससे उसकी पहचान हो जाए यानि कोई चीज हम लोग देखें उसके साथ में और उससे हम पहचान लें और कह दें कि लगता है कि वो ये है तो उस लच्छन बोधक यानि चिन विशेश में जिस चिन से पहचानते हैं आप उसमें तिर्तिया विभक्ती होती है जैसे वह पुस्तक से छात्र मालूँ परता है यानि उसके हाथों में पुस्तक है उसके हाथों में किताब है तो हम कर रहें कि लगे चे अरे विद्यार्थी ये होते हो है कि नहीं तो वह पुस्तक से चात्र मालूम परता है किस से चात्र कह रहे हैं पुस्तक से उसका चिन जो है वह क्या है पुस्तक तो पुस्तक में तिरतिया विभक्ती होगी ठीक है इत्थम भूत लक्षने इस लक्षन विशेश में तिरतिया विभक्ती होती है वह पुस्तक से चात्र मा मालूम पड़ता है तो इसी प्रकार से जो है इसी प्रकार से नीचे जो है हम आपको इसमें भी जो है हम दूचार गो आपको दे देते हैं उसके बाद उसको मौन लिजी आप देख लिजिए का जैसे हम लोग देच सकते हैं वह वस्त्र से साधू प्रतीत या साधू प्रतीत होता है या साधू मालूम पड़ता है जो कहिए मालूम पड़ता है ठीक है ऐसे विभिनी प्रकार के हैं जैसे वह दे सकते हैं कि वह माल लिजी वह पुष्टक से भामन मालूम पड़ता है वह मालूम किसी चीज़ को दिया जा सकता है वह जटाओं से दिजिए वह जटाओं से तपस्वी मालूम पड़ता है वह जटाओं से तपस्वी मालूम पड़ता है तो इस प्रकार से जो है आप इसमें सब में देखिए बस्तर से त habits कलम से तिरतिया वेखती पुस्तक से तिरतिया व्यक्ती जटाओं से तरतिया व्यक्ती ठीक है इसमें तिरतिया विखती लगेगा ठीक है इसको आप देख लेंगे यह जो है अनुबात रूपन में होगा फुना हम इसके आगे अगले पार्ट में फिर अगले सुट को देखेंगे ठेक धन्यवाद